गुड मॉनिंग शुडेंट्स आज का जो टोपिक है वो है इंजिनिरिंग ड्रोइंग इंट्रोड़क्शन ओफ इंजिनिरिंग ड्रोइंग या इंजिनिरिंग ग्राफिक देखो सबसे पहले मैं अगर बात करूँ ED, Just a Language, यह एक language है, एक भासा है किसी भी व्यक्ति को अपनी भावना के बारे में बताना, दरसाना कि कैसी हम किसी भी चितर को दरसाएंगे या किसी को कोई बात करेंगे वो, जैसे मैं एक example लेके चलते हैं जैसे अगर मान लीजिए कोई बंगाली आदमी है, अगर उसको बात करनी है किसी बंगाली आदमी से, तो चाहिर सी बात है, उनको हिंदी भी आती है, इंगली सी भी आती है बट वो बेस्ट कहां पर प्रिफर करेंगे अपने आपको, मतलब उनको ज़्यादा अच्छा लगेगा दोनों सेम लेंग्वेज में बात करते हैं तो, याने कि बंगाली से, बंगाली बिहार का बंदा है, और तो वो बिहार की भासा में अच्छे से बात करने की कोशिस करेगा याने कि दोनों बंदे अपनी ही language में अपनी मत्र भासा में बात करने हैं की कोसिस करेंगे जो कि उनको अच्छे से समझ में आएगा ऐसे ही जैसे कि मैंने आपको बताया engineering drawing is a language याने कि अगर कोई बाहर की country का engineer है और हमारी इंडिया का कोई भी engineer है और वो दोनों बात करते हैं तो वो अपनी भासा कैसे बात करेंगे engineering drawing के माध्यम से इसका मेलग ये नहीं है कि उनको English नहीं आती Hindi नहीं आती मैडियर उनको सब आता है बट एक technical way में ED से ED में बात की जाएगे engineering drawing कोई भी diagram दिया जाएगा वो 2D में हो सकता है 3D में हो सकता है ठीक है अब 2D क्या है याने कि जिसके अंदर 2 dimension प्रोवैड करी जाएगी length हो सकती है विड़त हो सकती है साथ साथ उसके अंदर पूरी detail होगी like symbol होंगे उसका introduction होगा drawing क्या होती है कैसे वो सब चीज उसके अंदर दी जाएगी ऐसे ही अगर in case कोई 3D diagram है तो 3D diagram के पूरी detail दी जाएगी कि वो isometric में है oblique में है या किस तरीके से वो बनाया गया है उसका first angle है third angle है तो वो सारी detail एक engineering drawing के थुरू दी जाती है इसलिए हमें पढ़नी पढ़ती है engineering drawing ठीक है और इसका पूरी full form है engineering drawing और easy का मतलब है engineering graphic I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा thank you so much media student